नमस्कार, आकाशवाणी से प्रस्तुत है समाचार प्रभात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करेंगे। प्रधानमंत्री आज महाराष्ट्र के जलगांव में 11 लाख लखपति दीदियों से संवाद करेंगे। सरकारी कर्मचारियों ने सुनिश्चित पेंशन वाली एकीकृत पेंशन योजना का स्वागत किया। ब्राजील के विदेश मंत्री मौरो विएरा चार दिन की भारत यात्रा पर आज नई दिल्ली पहुंचेंगे। नासा के दो अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स और बैरी विल्मोर अगले वर्ष फरवरी में स्पेसएक्स यान से पृथ्वी पर लौटेंगे और चीन में बैडमिंटन एशिया अंडर-15 जूनियर चैंपियनशिप में तन्वी पात्री सिंगल्स फाइनल में। समाचार प्रभात के साथ मैं निखिल कुमार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में देश विदेश के लोगों से अपने विचार साझा करेंगे। ये इस कार्यक्रम की 113वीं कड़ी होगी। ये कार्यक्रम आकाशवाणी और दूरदर्शन के समूचे नेटवर्क, आकाशवाणी समाचार की वेबसाइट और news on AIR mobile app पर प्रसारित किया जाएगा। इसे आकाशवाणी समाचार, दूरदर्शन समाचार, प्रधानमंत्री कार्यालय और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के यूट्यूब चैनल्स पर भी सुना जा सकता है। हिंदी प्रसारण के तुरंत बाद आकाशवाणी क्षेत्रीय भाषाओं में भी इसका प्रसारण करेगा। प्रधानमंत्री आज महाराष्ट्र में जलगांव में लखपति दीदी सम्मेलन में 11 लाख नई लखपति दीदियों को प्रमाण पत्र देंगे और सम्मानित करेंगे। एक रिपोर्ट।
यहाँ जलगांव में नई लखपति दीदियों को प्रमाण पत्र वितरित करने के अलावा प्रधानमंत्री अन्य लखपति दीदियों से भी बातचीत करेंगे। इन महिलाओं की सालाना आय एक लाख रुपए से अधिक है। लखपति दीदियों ने एक तरफ अपने परिवारों को गरीबी से बाहर निकाला है, वहीं दूसरी तरफ वे समाज के लिए एक रोल मॉडल बनी हैं। प्रधानमंत्री कार्यक्रम के दौरान 2500 करोड़ रुपए की रिवॉल्विंग फंड सामुदायिक निवेश कोष को जारी करेंगे। इससे चार लाख तीन हजार स्वयं सहायता समूहों के लगभग 48 लाख सदस्यों को लाभ होगा। प्रधानमंत्री पाँच हजार करोड़ रुपए का बैंक ऋण भी जारी कर रहे हैं, जिससे दो लाख पैंतीस हजार से अधिक स्वयं सहायता समूहों के 25 लाख से अधिक सदस्यों को भी लाभ मिलेगा। प्रार्थना, आकाशवाणी समाचार, जलगांव।
प्रधानमंत्री शाम को राजस्थान के जोधपुर में राजस्थान उच्च न्यायालय हीरक जयंती समापन समारोह में मुख्य अतिथि होंगे। श्री मोदी उच्च न्यायालय के संग्रहालय का भी उद्घाटन करेंगे। सरकारी कर्मचारियों ने सुनिश्चित पेंशन वाली एकीकृत पेंशन योजना का स्वागत किया है। कर्मचारियों ने इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को धन्यवाद दिया है। केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए संयुक्त सलाहकार मशीनरी के एक प्रतिनिधिमंडल ने कल नई दिल्ली में प्रधानमंत्री से मुलाकात की। सरकारी कर्मी संगठन के संयुक्त सचिव शिवगोपाल मिश्र ने सरकार के एकीकृत पेंशन योजना के फैसले की सराहना की।
पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी भी प्रधानमंत्री ने national council JCM staff side को इनवाइट किया बात करने के लिए, इंटरेक्शन के लिए। तो जो बत्तीस लाख केंद्र सरकार के कर्मचारी जिनको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं, उनके लिए बड़े गौरवपूर्ण क्षण है। उनके साथ बहुत ही सौहार्दपूर्ण वातावरण में बातचीत हुई है और उन्होंने जो हमारे 2004 के बाद पूरे केंद्र सरकार में, मैं तो कहूंगा राज्य सरकारों पर भी उसका बाद में असर आएगा, जो है वो एक एश्योर्ड पेंशन सिस्टम की बात की है।
इससे पहले कल मंत्रिमंडल ने सरकारी कर्मचारियों के लिए एकीकृत पेंशन योजना को मंजूरी दी। सूचना और प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव ने नई दिल्ली में इसकी जानकारी दी।
50 परसेंट अश्योर्ड पेंशन ये इस यूपीएस का सबसे पहला पिलर है। रिटायरमेंट से पहले के 12 महीनों की एवरेज बेसिक पे का 50 परसेंट होगा और इस फुल पेंशन के लिए जो क्वालिफाइंग सर्विस रहेगी वो रहेगी 25 इयर्स, यानी 25 वर्ष तक अगर किसी ने काम किया है, सेवा की है, तो उसको फुल पेंशन यानी जो ये अश्योर्ड पेंशन का अमाउंट है वो मिलेगा। 25 साल से अगर कम है लेकिन 10 साल से ज्यादा है तो उसमें प्रपोर्शनेट पेंशन रहेगी।
इसके अलावा कर्मचारी के देहांत के बाद परिवार पेंशन 60 प्रतिशत कर दी गई है। न्यूनतम 10 वर्ष की नौकरी के बाद सेवानिवृत्त होने पर कम से कम दस हजार रुपए पेंशन की गारंटी होगी। इस योजना से लगभग 23 लाख सरकारी कर्मियों को लाभ होगा। ये योजना अगले वर्ष की पहली अप्रैल से लागू होगी। मंत्रिमंडल ने अर्थव्यवस्था, पर्यावरण और रोजगार नीति के लिए अर्थव्यवस्था, पर्यावरण तथा नियोजन नीति संबंधी जैव प्रौद्योगिकी आधारित नीति को स्वीकृति दी। श्री वैष्णव ने कहा कि इससे देश में कुशल कर्मियों की संख्या बढ़ेगी और रोजगार सृजन होगा।
Bio E three biotechnology for economy environment and employment इस पॉलिसी के छह बड़े पिलर्स हैं। पहला पिलर है biochemicals, bio enzymes, biopolymers. Second pillar रहेगा bioproteins, smart proteins, functional foods, एक पूरी नई फील्ड तैयार हो रही है। तीसरा बड़ा पिलर है प्रिसीजन बायोथेराप्यूटिक्स, उसको और बेटर करने के लिए बायोटेक्नोलॉजी में सिग्निफिकेंट नए ब्रेक थ्रूज आ रहे हैं। चौथा पिलर है जो कि हमारे एग्रीकल्चर अन्नदाताओं के से संबंधित है। पांचवा पिलर है बायोफ्यूल्स और बायोकेमिकल्स यूजिंग कैप्चर्ड CO2 और सिक्स्थ पिलर है मेरीन एंड स्पेस एप्लीकेशंस।
मंत्रिमंडल ने तीन प्रमुख योजनाओं को जारी रखने की भी मंजूरी दी है, जिन्हें विज्ञान धारा योजना में मिला दिया गया है। श्री वैष्णव ने कहा कि इसके लिए दस हजार पांच सौ उन्यासी करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है।
विज्ञान धारा, जिसमें पांच बड़े पिलर्स हैं हमारे स्टूडेंट्स के लिए, रिसर्चर्स के लिए, साइंटिस्ट कम्युनिटी के लिए, लेबोरेटरी में इंप्रूवमेंट करने के लिए, यूनिवर्सिटी सिस्टम में बेटरमेंट लाने के लिए, उन सबको ध्यान में रखते हुए पांच पिलर्स बनाए गए। Resilience, climate change, nano technology, जो डे टू डे यूज में आने वाली चीजें हैं, उन सब पे फोकस करके नए प्रोजेक्ट्स लेना, जिससे कि सोसाइटी में एक बड़ा चेंज आ सके, बहुत बड़ा एक इंप्रूवमेंट आ सके।
प्रधानमंत्री ने कहा है कि एकीकृत पेंशन योजना से सरकारी कर्मचारियों की मर्यादा और वित्तीय सुरक्षा सुनिश्चित होगी। सरकार अपने कर्मचारियों के कल्याण और सुरक्षित भविष्य के प्रति वचनबद्ध है। उन्होंने कहा कि विज्ञान धारा से युवाओं में नवाचार और वैज्ञानिक अनुसंधान को प्रोत्साहन मिलेगा। श्री मोदी ने कहा कि पर्यावरण, अर्थव्यवस्था और नियोजन संबंधी जैव प्रौद्योगिकी आधारित नीति से जैव विनिर्माण में देश की क्षमता बढ़ेगी। इससे वैज्ञानिक, औद्योगिक और सामाजिक प्रगति को भी बढ़ावा मिलेगा। ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। समाचार प्रभात में आपका फिर स्वागत है। गृहमंत्री अमित शाह ने कहा है कि माओवादियों के खिलाफ लड़ाई अब अंतिम चरण में है। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में श्री शाह ने कहा कि अब वामपंथी उग्रवाद के खिलाफ रणनीति के साथ अंतिम प्रहार करने का समय आ गया है। उन्होंने आश्वासन दिया कि देश मार्च 2026 तक नक्सलवाद की समस्या से पूरी तरह से मुक्त हो जाएगा। गृहमंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार इन क्षेत्रों में विकास की गति तेज करने के लिए प्रतिबद्ध है।
हमने दो उद्देश्यों से काम किया। पहला, नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में रूल ऑफ लॉ एस्टेब्लिश करने के लिए प्रयास करना और दूसरा, जो विनाश सर्जित हुआ था इसके कारण सर्जित हुई विकास की खाई को भरकर विकसित क्षेत्र बनाना।
वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा है कि सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग करोड़ों लोगों को रोजगार उपलब्ध कराकर तथा बड़े उद्योगों की आपूर्ति श्रृंखला बनकर राष्ट्र निर्माण में योगदान देते हैं। नई दिल्ली में श्री गोयल ने कहा कि इस तरह के उद्यम बड़े उद्योगों और कारोबारियों के लिए उपभोक्ता तथा आपूर्तिकर्ता के रूप में काम करते हैं। उन्होंने कहा कि ये एमएसएमई देश के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।
एमएसएमईज भारत के टूरिज्म में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर, भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर, भारत के निर्यात में, एक्सपोर्ट में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर। तो एमएसएमईज का काम कभी नकारा नहीं जा सकता।
जम्मू कश्मीर में आगामी विधानसभा चुनाव के लिए इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन ईवीएम और मतदान सत्यापन पर्ची मशीन वीवीपैट की जांच का पहला चरण कल जम्मू जिले में सफलतापूर्वक पूरा हुआ। रामबन और उधमपुर जिला प्रशासन ने चुनाव में लोगों की भागीदारी बढ़ाने के लिए स्वीप कार्यक्रमों की श्रृंखला शुरू की है। कल डोडा जिले में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। उधमपुर में मतदाता जागरूकता रैली को रवाना किया गया।
ब्राजील के विदेश मंत्री मौरो विएरा चार दिन की भारत यात्रा पर आज नई दिल्ली पहुंच रहे हैं। विदेश मंत्री सुब्रमण्यम जयशंकर और श्री विएरा मंगलवार को नौवीं भारत ब्राजील संयुक्त आयोग की बैठक की सह अध्यक्षता करेंगे। विदेश मंत्रालय ने कहा है कि दोनों मंत्री इस वर्ष ब्राजील में प्रस्तावित जी ट्वेंटी बैठक में भारत की अध्यक्षता में पिछले वर्ष हुई बैठक के परिणामों को आगे बढ़ाने पर विचार विमर्श करेंगे। इस यात्रा से दोनों देशों के संबंधों को और प्रगाढ़ करने तथा सहयोग की नई संभावनाएं तलाशने का अवसर मिलेगा। नेपाल में बस दुर्घटना में मरने वाले 25 भारतीयों के पार्थिव शरीर को कल वायुसेना के एक विशेष विमान से महाराष्ट्र के जलगांव में वापस लाया गया। उन्हें आवश्यक प्रक्रियाओं के बाद परिवार को सौंप दिया गया है। प्रत्येक मृतक के परिवार को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से दो दो लाख रुपए और घायलों को पचास पचास हजार रुपए की राशि दी जाएगी। नासा के दो अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स और बैरी विल्मोर स्पेस स्पेसएक्स यान से अगले वर्ष फरवरी में पृथ्वी पर लौटेंगे। वे मूल रूप से आठ दिवसीय मिशन पर थे, लेकिन अपने बोइंग स्टारलाइनर अंतरिक्ष यान में आई तकनीकी समस्याओं के कारण खगोलीय कक्षा में लगभग आठ महीने बिताएंगे। नासा ने घोषणा की है कि स्टारलाइनर बिना चालक दल के पृथ्वी पर लौटेगा। चीन में एशिया अंडर-15 जूनियर बैडमिंटन चैंपियनशिप में तन्वी पात्री सिंगल्स फाइनल में पहुंच गई हैं। सेमीफाइनल में उन्होंने थाईलैंड की कुंगकेव काकानिक को हराया। फाइनल में उनका मुकाबला वियतनाम की निग्युएन थी तू हुई गेन से होगा। प्रतियोगिता के अंडर 17 के सिंगल में ज्ञान तत्व टीटी ने कांस्य पदक जीता है। मौसम विभाग ने आज राजस्थान, मध्य प्रदेश, मध्य महाराष्ट्र और गुजरात के कच्छ तथा सौराष्ट्र में तेज वर्षा होने का अनुमान व्यक्त किया है। असम, मेघालय, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, मराठवाड़ा और विदर्भ में भी आज मूसलाधार वर्षा होने की संभावना है। जाने माने सरोदवादक उस्ताद अमजद अली खान ने कल नई दिल्ली के आकाशवाणी परिसर के रंग भवन में आजादी संगीत सम्मेलन के आयोजन के अंतर्गत एक कार्यक्रम प्रस्तुत किया। इस अवसर पर पूर्व केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी और आकाशवाणी के महानिदेशक मौसमी चक्रवर्ती भी उपस्थित थे। उस्ताद अमजद अली खान और उनके परिवार को आकाशवाणी द्वारा सम्मानित किया गया। ये समाचार हमारी वेबसाइट www.newsonair.gov.in और हमारे mobile app news on AIR app पर भी उपलब्ध हैं।
और अब आज के समाचार पत्रों की सुर्खियों के साथ हैं फरहत नाज।
धन्यवाद निखिल। पेंशन पर केंद्रीय मंत्रिमंडल के निर्णय को आज सभी अखबारों ने मुख्य पृष्ठ पर स्थान दिया है। दैनिक जागरण लिखता है, तेईस लाख केंद्रीय कर्मचारियों के लिए यूनिफाइड पेंशन योजना, मूल वेतन का पचास प्रतिशत। नवभारत टाइम्स के शब्द हैं, पेंशन पर बीच का फॉर्मूला लाई सरकार, एनपीएस भी जारी रहेगी। दैनिक भास्कर की सुर्खी है, अगली वर्ष पहली अप्रैल से होगी लागू। सेवानिवृत्त कर्मियों को भी लाभ। पंजाब केसरी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस बयान को दिया है, एकीकृत पेंशन सरकार की प्रतिबद्धता को दर्शाती है। आगामी विधानसभा चुनावों पर भी अखबारों की नजर है। दैनिक जागरण के अनुसार हरियाणा में मतदान तिथि बढ़ाने की भाजपा की मांग, कांग्रेस तय तारीख पर ही चाहती है वोटिंग। जनसत्ता ने लिखा है, विस्थापित कश्मीरियों को नहीं भरना होगा फॉर्म। वहीं राष्ट्रीय सहारा ने पीडीपी के घोषणा पत्र जारी करने को सुर्खी बनाया है। देशबंधु के अनुसार पहला hybrid reusable rocket Rumi one सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ, सात मिनट में वापस लौटकर इतिहास बनाया। हरी भूमि की पहली खबर है, कई गुना बढ़ेगी नौसेना की ताकत, स्वदेशी विमान वाहक युद्धपोत विक्रांत का जल्द पूरा होगा पहला गारंटी रिफिट। वहीं राजस्थान पत्रिका की सुर्खी है, समुद्र में बढ़ेगी भारत की ताकत, अमेरिका देगा एंटी सबमरीन सोनो बॉय। वीर अर्जुन के खेल पन्ने की खबर है, सलामी बल्लेबाज शिखर धवन ने क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की, दो साल पहले अंतिम मैच खेला था।
और अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सुबह 11 बजे आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करेंगे। प्रधानमंत्री आज महाराष्ट्र के जलगांव में 11 लाख लखपति दीदियों से संवाद करेंगे। सरकारी कर्मचारियों ने सुनिश्चित पेंशन वाली एकीकृत पेंशन योजना का स्वागत किया। ब्राजील के विदेश मंत्री मौरो विएरा चार दिन की भारत यात्रा पर आज नई दिल्ली पहुंचेंगे। नासा के दो अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स और बैरी विल्मोर अगले वर्ष फरवरी में स्पेसएक्स यान से पृथ्वी पर लौटेंगे और चीन में बैडमिंटन एशिया अंडर-15 जूनियर चैंपियनशिप में तन्वी पात्री सिंगल्स फाइनल में पहुंची। इसके साथ ही समाचार प्रभात का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।